गूगल हिल्था केर में आपका स्वागत है. कोई भी मेडिसिन डॉक्टर के परामर्ष के बिना मतले. कैलपोल 500 मिलीग्राम टेबलेट को अकेले या किसी अन्य दवा के सयूजन में निर्धारित किया जा सकता है. आपको इसे अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार नियमित र जाता है तो साइड इफेक्ट दूरलब होते हैं लेकिन कुछ लोगों में यह दवा पेत दर्द, मतली और उल्टी का कारण बन सकती है. अपने चिकित सक से परामर्ष करें यदि इन में से कोई भी दुशप्रभव आपको परेशान करता है या दूर नहीं होता है. यह दव की खुराख्या उप्युक्ता को प्रभावित कर सकता है. अपने चिकित सक को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वे इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं. कैलपोल टेबलेट के मुख्य इस्तेमाल कैलपोल 500 मिलिग्राम टेबलेट के लिए निर्धारित है. दर्द से राहत बुखार का उपचार कैलपोल टेबलेट के लाब दर्द से राहत में, कैलपोल 500 मिलीग्राम टेबलेट दर्द और दर्द के इलाज के लिए एक सामान्य दर्द निवारक दवा है. यह व्यापक रूप से उप्योग किया जाता है और अगर ठीक से लिया जाए तो शायद ही कभी कोई दुश्प्रभाव होता है. अधिक से अध अधिक या अधिक समय तक न ले क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है. बुखार के उप्चार में, कैलपोल 500 मिलीग्राम टेबलेट का उप्योग उच्छत आपमान, बुखार को कम करने के लिए भी किया जाता है. यह बुखार का कारण बनने वाले कुछ रासायनिक संदेश्वाह की रिहाई को रोब कर काम करता है. यह अकेले या अन्य दवाओं के संयोजन में निर्धारित किया जा सकता है. इसे डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार ले. क्यालपोल टाबलिट के साइड एफेक्ट. अधिकांच साइड एफेक्ट के लिए किसी चिकितसक या ध्यान की आवश्यक्ता नहीं होती है और जैसे जैसे आपका शरीर दवा में समयोजित होता जाता है, वैसे वैसे गायब हो जाते हैं. अपने चिकितसक से परामर्श करें यदी वे बने रहते हैं या यदी आप उनके बारे में चिंतित हैं. क्यालपोल, के आम दुश्प्रभाव, प पुचली या तोड़े नहीं. केलपोल 500 मिलीग्राम टेबलेट को भूजन के साथ लेना बहतर होता है. अगर आप केलपोल टेबलेट लेना भूल गए हैं तो क्या करें? अगर आप केलपोल 500 मिलीग्राम टेबलेट निर्धारित समय पर लेना भूल गए हैं तो जितनी जल् करता है. कैलपोल 500 मिलिग्रम टेबलेटे के नालजेसिक दर्द निवारक और एंटी पायरेटिक बुखार कम करने वाली दवा है. यह दर्द और बुखार का कारण बनने वाले कुछ रासायनिक संदेश्वाहकों की रिहाई को रोप कर काम करता है. धन्यवाद.